नमस्ते गाइज आशी शेफ और नमस्ते डेक और हमारे पास है वीवो का वी 15 यह प्रो मॉडल से नीचे वाला मॉडल है बट इसके जो फीचर से मोर और लेस सिमिलर हैं वी 15 प्रो के मकाबले में तो कुछ फीचर से दर दर हुए हैं बाकि सबकुछ अलमस्त सेम है इस वीडियो में आपको बताऊंगा दो चीज एक तो कुछ ऐसे डब जिसको हम हेड़न फीचर भी कहते हैं जिसमें आपको कुछ ऐसे फीचर बताए जाएंगे जो कि लोगों को कम पता होते हैं दूसरा से सब फीचर सबके लिए जो फोन पहली बार ले रहा है और उसमें बताएंगे जनरल फीचर जो आपके रेगुलर डे टो डे यूज़ में काम आ सकता है तो शुरू करने पहले अगर आप हमारे चैनल पर पहली बार आए तो मेक शूर करिए कि सब्स्राइब बटन दबाना न अपने अगर वीवो के फोन पहले भी यूज़ किया है जैसे कि वीवो का वी 11 तो फीचर सापको काफी कुछ सिंबर लगेंगे तो यह वीडियो उनके लिए डेडिकेटेड़ है जो पहली बार वीवो के फोन यूज़ कर रहे हैं तो इसके जो मैक्सिमम फीचर से वो सारे स इसमें वेलेबल है और जो सेटिंग की सबसे इच्छी बात है वो यह है कि आप सेटिंग्स में सर्च कर सकते हैं तो आप सेटिंग्स खोल लीजये और फॉलो अप करिए तो पेली चीज़ हम बताएंगे वो है कि जो भी वी 15 का जो केमरा है जो फ्रेंट क्यामरा जो आत्मि सकता है तो अगर यहां पर आप साइंट करिए और पर करिये तो आपको मिलेगा सेल्फी लेना शांती में तो इस म्यूजिक का फाइदा उठा सकता है वी 15 प्रो में साइड में बटन आता है इसको अगर मैं दवाता हूं तो गूगल एसिस्टेंट लॉंच हो जाता है जो कि लिसन करता है यह एक नया फीचर सारे फोंस में आ रहा है लेकिन अगर आप इसको चेंज करना चाहते हैं तो आप इसको चेंज कर सकते हैं वीव ने से स्मार्ट बटन का नाम दिया है और आप अगर सेटिंग में जाके स्मार्ट बटन करेंगे तो आप को मिलेगा यह जो भी का फीचर है बेसिकली इसमें आप चेंज कर सकते हैं कि सिंगल प्रेस पे गूग लेना चाहते हैं तो उसको यूज कर सकते हैं जो तीसरा है वो यह है कि प्रेशन होल्ड का उसमें आप क्या लॉंच करना चाहते हैं गूगल एसिस्टेंट के कस्टम फंशन्स का भी आपको अक्सेस मिलता है यहां पर तो आप चाहे तो उनको उस अपने हिसाब से चेंज कर सक कि यहां पर आप स्लाइड अपवर्ड लॉक कर सकते हैं कुछ कॉन्फिग्रेशन है जो आप चेंज कर सकते हैं डीफॉल्ट के मुकावले जैसे कि आप स्लाइड डाउन्वर्ड करिए तो एक फोटो ले लेगा लॉक स्क्रीन पर यह काम करता है स्लाइड अपवर्ड इस दोनों को आप आप कर लिजिए और जिस भी आपका डेटा आप हाइड करना चाहते हैं मालीजिए मैं चाहता हूं कि मेरा Amazon Shopping hidden रहे तो अब जब मैं इसको on कर देता हूं और Amazon Shopping launch करता हूं मालीजिए और जब मैं multitasking में जाता हूं तो आप देख सकते ही यह content blur है exactly नहीं पता चले है क्या है यह specially काम आता है जब आप text को hide करना चाहते है B15 एक powerful phone है और मैं sure हूं कि आप लोग उसमें game जरूर खेलेंगे इसमें आता है game mode जब आप इसको use करते हैं तो आप background calls notifications वगरे को turn off कर सकते है temporary जब तक आप game खेल रहे हैं तब तक उन सबसे आपको कोई problem नहीं होगी इसमें game picture in picture का option है automatic wifi को disable कर सकता है call reject कर सकता है इस तरह के जितने feature से वह यहाँ पर possible है इसमें आपको करना इतना ही है कि आप यहाँ पे games को add कर सकते हैं जब आप plus करेंगे तो यह game की list populate करेगा और फिर उसमें आप game select कर लीजिए तो जब भी आप वो game खेलेंगे तो यह game mode में काम करेगा call recording एक बहुत popular feature है जो की वीवो offer करता है इसके लिए आपको जाना पड़ेगा system app settings में उसके बाद आप जाईए phone में और phone में आपको मिलेगा option record settings यहाँ पर आप देख सकते हैं कि आप configure कर सकते हैं कि आपको कैसे call record करना automatic करना है manual करना है custom ही करना है तो इस तरह के चीज़े आप कर सकते हैं तो यह तो हो गए हमारे सारे uncommon features अब हम बात करते हैं regular tips की जो आपको पता होनी चीए एक चीज़ अगर आप लोगों ने देखी होगी तो जब भी आप call log में जाएंगे तो आपको यह option मिलता है video call start करने क माल लीजे अगर यह किसी current से यह native video calling की बात करना हो कोई आप use करने की बात नहीं कर रहा तो माल लीजे ऐसा feature अगर आपके phone में नहीं available है तो आप क्या कर सकते हैं तो आप आईए settings में उसके बाद आप जाए mobile network में और जो sim है जिससे आपको video call करना उसको select कर लिए यहाँ प अभी support मिलता है तो जब भी आप एक OTG प्लग करेंगे तो आपको इसको on करना पड़ेगा एक बार जब आप on कर लेंगे तो automatically उस drive को यह detect कर लेगा और उसके जो भी content है वो आप easily access कर सकते है बाइड़ी 15 में आप देख सकते है बैटरी का percentage अलग से बैटरी के अंदर नहीं और यहां पर आप outside the battery icon या inside the battery icon कर सकते है इंसाइट करेंच एक ही फायदा है कि आपकी जगह वहां थोड़ी सी बढ़ जाती है वी 15 में आपको बाकी वीगों की फोन की तरह system navigation भी मिलता है system navigation gestures इसको बोलते है तो आप search करिए setting के अंदर navigation और आपको यहां मिंदा का navigation gesture इसको select करिए यहां पर तो अभी keys है जो मैं use कर रहा हूं इसको आप change कर सकते हैं gesture में तो यहां पर आपको ट्रायल का option देता है कि आप यहां पर slide upward करेंगे तो यह आपका पैनल ले आएगा इसको करेंगे तो home screen ले आएगा इसको करने से यह back चला जाता है तो यह इस तरह से आप आपको एक टुटोरियल टाइप का दे देता है कि navigation gesture को कैसे यूज कर सकते हैं एक टिप जो हम हर फोन में देते हैं वह है डिस्प्लें ब्राइटेस में आई कमफर्ट इस फीचर को ज़रूर यूज करिए यह आई कमफर्ट का फीचर यहां पर अवेलेबल है यहां पर आप कर सकते हैं तो मैनुल से भी आन कर सकते हैं या तो आप इसका टाइब सेग कर सकते हैं तो बहुत ज्यूज कर दें यह तो कूच उस करना पड़ता है तो में क Fourीट करिया कि इसको जरूरू यूज करिए भी 50 में आपको मिलता है इक आई Manager कि इसमें काफी सारा फीचर आता है इसमें एक फीचर है एप लॉकिंग का जिसको कि यह लोग आप एंक्रिप्शन भी बोलते हैं तो आप इसको सेलेक्ट कर सकते हो और एक सेट अप कर लिजे अपना एक पासवर्ड में यहां पर जैसे पासवर्ड सेलेक्ट कर लेता हूं न पासवर्ड यह अगर आप थोड़ा कॉन्फिग्रेशन चेंज कर दे तो यहां देख सकते हैं फिंगर प्रिंट का भी ऑप्शन आ रहा है तो आप इसको अन कर दिए तो नेक्स्ट ताइंग यह आप से फिंगर प्रिंट के थूँ अनलॉक कर सकता है उसके अलावा आपको काफी सारे फीचर मिलता है जो मुझे पसंद है जैसा कि स्मार्ट मिररिंग है आप अपने डिवाइस को वाइफाई से कनेक्ट करके मिरर कर सकते हैं इन अप्लिकेशन को यूज कर सकते हैं स्मार्ट स्प्लिट है अप चाहे तो अप्लिकेशन को यहां पर स्प्लिट कर सकते मनवली या डारेक्ली और स्पेसली मेश्जी स्क्रीनिंग का औप्शन आपको मिलता है कि मानद यह वाटसराइब को मेसज आया तो ड्रागड़ डाउं करके वटसराइब का मेसेज एक अलग विंडों में झोल सकते हैं जैसी में से जाता है तो उसके लाब वन हैंड़ेड मोड है एस क्याप्चर है आप क्लोन है आप क्लोन का फीचर में आपको क्विकली दिखालता हूं बट बहुत लिमिटेड है यह सिर्फ अभी वाटसाइब टेलिग्राम इन कुछ आप्स को ही अलाव करता है अगर आप सारे आप सको क्लोन करना चाते है तो आपको एक थर्ड पार्टी आप यूज़ करना पड़ेगा तो दोस्तों यह थे सारे फीचर्स वीवो वी 15 के जो आप डे टुडे यूज़ में यूज़ कर सकते हैं अपने फोन का एक्स्पीरियंस बहतर बनाने को अगर ऐसा कोई टिप है वीडियो आप सोचते हैं कि हम यहां दे सकते थे तो इसको कमेंट में जरूर बताए अगर आपको वीडियो पसंद आया तो उस वीडियो को जरूर लाइक करें शिर्क करें अपने दोस्तों करता सब्सक्राइब करिए हमारे चानल पर देखने के लिए धन्यवाद